करीब पकोड़े वाले भाग एक संघर्ष की शुरुवात रामू एक छोटे से गाउं में रहने वाला लड़का अपनी इमानदारी और महनत के लिए मशहूर था उसके पिता एक गरीब किसान थे जिनके पास खेती के लिए बहुत कम जमीन थी परिवार की आर्थिक स्थिती ठीक नहीं थी और जैसे तैसे करके दो वक्त की रोटी जुटा पाते थे रामू की माँ घर के कामकाज के साथ साथ सिलाई का भी काम करती थी ताकि परिवार का गुजारा हो सके रामू का बचपन कठिनाईयों से भरा हुआ था जब हकेवल बारह साल का था उसके पिता एक गंभीर बीमारी के चलते चल बसे घर की हालत और बिगड़ गई अब रामू और उसकी माँ पर पूरे परिवार की जिम्मेदारी आ गई माँ ने सिलाई के काम को बढ़ाने की कोशिश की लेकिन गाव में इतने पैसे नहीं थे कि उससे परिवार का खर्च चल सके फाग दो मजबूरी से अवसर तक पिता के जाने के बाद रामू ने पढ़ाई छोड़ दी और छोटे मोटे काम करने लगा उसने खेतों में मजबूरी की गाव के दुकानदारों के लिए सामान ढोने का काम किया और कभी-कभी लोगों के घरों में भी मदद की लेकिन इन कामों से मिलने वाली मजबूरी बहुत कम थी और घर का खर्च पूरा नहीं हो पाता था एक दिन रामू ने देखा कि गाव के मेले में एक आदमी पकोडे बेच रहा था और लोग बड़ी संख्या में उसकी दुकान पर आ रहे थे उसे देखकर रामू के मन में एक विचार आया क्यों न वह भी पकोडे बेचने का काम शुरू करे उसने अपनी मा से इस बारे में बात की मा ने भी उसका हौसला बढ़ाया लेकिन उनके पास इस काम को शुरू करने के लिए पैसे नहीं थे रामू ने हार नहीं मानी उसने अपनी मा के पुराने गहने बेच दिये और थोड़े से पैसे इकठे किये इन पैसों से उसने पकोडे बनाने का सामान खरीदा और अपने घर के बाहर ही एक छोटी सी दुकान लगा ली भाग तीन पहली सफलता शुरू में रामू को बहुत कठिनाईयों का सामना करना पड़ा गाव के लोग उसके पकोडे खरीदने से जिजगते थे क्योंकि वे उसे एक साधारन मजदूर के रूप में जानते थे लेकिन रामू ने अपनी मा के साथ मिलकर महनत की उसने पकोडों के स्वाद को बेहतर बनाने के लिए नए नए प्रयोग किये धीरे धीरे उसके दुकान पर लोग आने लगे रामू के पकोडे अब गाव में चर्चा का विशय बन गए थे रामू की दुकान चल पड़ी उसकी मा ने भी इसमें उसका साथ दिया अब वे दोनों मिलकर पकोडे बनाते और बेचते इससे उनकी आर्थिक स्थिती में सुधार होने लगा रामू ने जो सपने देखे थे वे अब पूरे होते नजर आ रहे थे वह अपनी बहन को फिर से स्कूल भेजने के बारे में सोचने लगा भाग चार चुनौतियों का सामना रामू की दुकान जब चल पड़ी तो गाम के कुछ लोगों को उसकी तरक्की देख कर जलन होने लगी गाम के दबंग लोग जो पहले से ही व्यापार पर अपना एकाधिकार जमाए बैठे थे रामू की सफलता को सहन नहीं कर पाए उन्होंने रामू को धमकाया और उसकी दुकान बंद करने की धमकी दी रामू ने उनकी धमकियों को नजरंदाज कर दिया और अपना काम जारी रखा एक दिन उन दबंगों ने रामू की दुकान पर हमला कर दिया और उसकी सारी सामगरी बरबाद कर दी रामू के लिए यह एक बड़ा जख्का था लेकिन उसने हार नहीं मानी गाव के कुछ लोग जो रामू की महनत से प्रभावित थे उसकी मदद के लिए आगे आए उन्होंने रामू को फिर से उसकी दुकान शुरू करने में मदद की भाग पांच सफलता की राह पर रामू की मेंनत रंग लाई उसने अपनी दुकान को फिर से खड़ा किया और और भी बहतर तरीके से काम करने लगा उसकी इमानदारी और महनत की वज़ह से गाव के लोग उसके साथ खड़े हो गए रामू ने धीरे-धीरे अपनी दुकान को और बढ़ा किया अब उसकी दुकान पर सिर्फ पकॉडे ही नहीं, बलकि चाय और अन्य नाश्टे के आइटम भी बिखने लगे. रामू की सफलता अब गाउं के बाहर भी फैलने लगी. शहर के कुछ लोग भी उसके पकॉडे खाने के लिए आने लगे. रामू ने अपने छोटे से गाउं से किराय पर ली. शहर में प्रतिसपरधा बहुत थी, लेकिन रामू के पकॉडे का स्वाद लोगों को खीच लाया. कुछ ही समय में उसकी दुकान मशहूर हो गई. अब वह सिर्फ पकॉडे वाला नहीं, बलकि एक सफल व्यापारी बन चुका था. रामू ने अपनी बेहन की शादी अच्छे घर में कर दी और अपनी मा को आराम का जीवन देने में सफल रहा. उसकी मेहनत और लगन ने उसे उस मुकाम तक पहुचाया, जिसकी उसने कभी कलपना भी नहीं की थी. रामू की कहानी एक गरीब लड़के की संघर्ष और महनत की कहानी है, जिसने अपने सपनों को साकार करने के लिए कभी हार नहीं माली. यह कहानी हमें यह सिखाती है कि यदि आप सच्चे दिल से महनत करते हैं और अपने काम के प्रती इमानदार रहते हैं, तो कोई भी आपको सफलता प्राप्त करने से रोक नहीं सकती.